हेलो दोस्तों कैसे हूआब तो दोस्तों फिर आजरेओ आपका जेके एक और नीग वीडियो के साथ तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हो मेरे हात में फिर एक तलवार है और आपको बता दू सबसे ज़्यादा मुझे जो अभी कमेंट आ रहे थे वो आ रहे थे कि सर तलवार की वीडियो चाहिए तो आपका भाई ले के आया है एक और थलवार का वीडियो और आपको बाता है काफी समय से हमारे चैनल पर वीडियो नहीं आ रहे थे और अब दो जो है continued वीडियो आने फिर आपको समझ में आएगा कि हम क्या चीज़ सीख रहे हैं तो पहले में थोड़ा सा स्विड बताता हूं ठीक है यह देखिए हमने इस तरीके से तलवार पकड़ा याद रखिए हमको मुठी नहीं पकड़ना है नहीं तलवार को पूरा पकड़ना इस तरीके से बीच में प तो दोस्तो अभी आपने देखा कि मैंने जो आपको इस फिडियों बताया अब वही चीज किस तरीके से घुमाई जाती है वह देखेंगे हम सबसे पहले याद रखिए तलवार हमको यहाँ पकड़ना है मुठी नहीं तलवार पकड़ना है बीच में पकड़ना है ठीक है द और यह वापस उसी पॉदिशन में जाई है हमारी तलवार जिस पॉदिशन में है उसी पॉदिशन में हमको इस तरीके से वापस लाना है देखें इस तरीके से यह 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 ठीक है जब आपको इतना आ जाए उसके बाद आपको क्या करना है यह जो हाथ है इसको हम इस तर कर गये इस तरिके से देखिये बिलकुल आसान है को तक डोश्प निया से आपको आ जाएगा तेके आव्हाँ क्या करेंगे दोनों को मकल करेंगे देखे इस तरीके से हमने एक हमरी यहां से्लें ठीक है और यह सिम्पल है देखिए इस तरीके से ठीक है यह इसको दोनों को मच करके अब हम गुमाने लग जाएंगे ठीक है अब काफी कमेंड मुझे सबसे जादा जो आते है वो आते है कि सर तलवार जो है वो पीछे साइड में नहीं गुमती है तो मैं आपको साइड से दिखाता हूँ त इस तरीके से कलाइटर दॉस्त तो थोड़ा साप्र finals गुमा सकते हो आपको मैं दोनों को मज करके बता रहуса कि से वाप अपने वा holistic ठीक है देखिए इस तरीके से गई यहां आई और यह ठीक है दोस्तों देखिए यह याद रखिए हमने जब इस तरीके से पीछे लिकाला तो तलवार की पोजिशन वापस आ गई और यह अगार सिम्पल जोस्तों बड़ा असनी से आप घुमा सकते हैं देखिए तो दोस्तों इस तरीके से जो है वह आप तलवार को घुमा सकते हों तो आयोप दोस्तों आपको वीडियो पसन आएंगा वीडियो पसन आया है तो लाइक करिए चेनल को सब्क्राइब करिए और हाँ दोस्तों बेल आइकन के बेटन को दबाना ना भूले और अगर आप कोई भी वीडियो चाहते हो तो कमेंड करो आपका भाई 100% आपके लिए वो वीडियो शूट करेगा तो फिर मिलते हैं एक और वीडियो के साथ एक और टॉपिक के साथ तब तक के लिए बाए बाए